क्वेश्चन नंबर 11 है, which term of this AP, AP given है, will be 132 more than its 54th term. कौन से नंबर का AP, which term of this AP, कौन से नंबर का एपी इसके फिफ्टी फोर्थ से 132 ज़्यादा होगा। फिफ्टी फोर्थ टर्म ढूंढना पड़ेगा पहले तो, हमको पता होना चाहिए ना फिफ्टी फोर्थ टर्म क्या है, उससे कितना ज़्यादा है 132। तो उस फिफ्टी फोर्थ टर्म ढूंढेंगे, कोई वैल्यू आएगी, उसमें हम क्या करेंगे 132 ऐड करेंगे, एक नई वैल्यू आएगी। फिर हम ये मान लेंगे कि वो जो नई वैल्यू है वो एनथ नंबर की है, ठीक है। अप्रोच पता होनी चाहिए हर क्वेश्चन को करने से पहले, आपको पाथ पता होना चाहिए कि हम किस किस रास्ते से चलने वाले हैं और कहाँ पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। ये नहीं रैंडम पकड़ा हुआ शुरू हो गए, पता ही नहीं किस मंजिल में पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो अप्रोच पता होनी चाहिए। अप्रोच क्या है मेरे दिमाग में आया, मैंने इसको जब देखा मैंने कहा एपी के बना, ठीक है भैया एपी के बना। फिर क्या कहा उसने, कहा जो एपी है ना वो फिफ्टी फोर्थ टर्म में, उसका जो फिफ्टी फोर्थ टर्म है उससे एक टर्म है जो 132 ज़्यादा है, उस वो कौन से नंबर का है। मैंने कहा भैया फिफ्टी फोर्थ कौन सा टर्म है मुझे तो पता ही नहीं, तो इसका मतलब मैं फिफ्टी फोर्थ टर्म ढूंढूंगा पहले, तो वो मुझे सीधे सीधे फॉर्मूले से आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि फिर मेरे पास ए है, यहाँ से मैं डी भी फाइंड कर सकता हूँ, तो मुझे फिफ्टी फोर्थ टर्म मिलेगा। तो जो टर्म मुझे ढूंढना है किस नंबर का है वो उससे कितना ज़्यादा है 132, यानी मुझे वो टर्म भी नहीं पता है, बस इतना पता है वो इससे इतना ज़्यादा है, तो इसको ढूंढूंगा तो वो वैल्यू आएगी, उसमें 132 ऐड करूंगा तो एक नई वैल्यू आएगी। अब मुझे पता करना है वो नई वैल्यू कौन से नंबर पे है, यानी मुझे एन पता करना है कौन से नंबर पे है। तो मैं कहूँगा लेट कि वो एनथ नंबर का है, अगर वो एनथ नंबर का है तो मुझे बस क्या ढूंढना पड़ेगा, एन की वैल्यू ढूंढनी पड़ेगी, आंसर आ जाएगा। चलिए इसी को करते हैं, हमारा प्लान एग्जीक्यूट करते हैं हम। ए की वैल्यू क्या दिख रही है, सीधे सीधे पहला टर्म कहलाता है हमेशा ए, इसी को ए वन भी कहते हैं, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये हो गया भैया 3। डी कैसे आता है, डी आता है सीधे सीधे लिख दें, सेकंड में से फर्स्ट टर्म माइनस करो या थर्ड में से सेकंड, फोर्थ में से थर्ड, 15 में से माइनस करेंगे 3, तो रिजल्ट आ जाएगा मेरा 12। तो ए फिफ्टी फोर अगर मैं निकालना चाहूँ, ए फिफ्टी फोर, ए फिफ्टी फोर क्या होगा, ए फिफ्टी फोर को क्या लिख सकता हूँ, ए प्लस, याद रखना 54 है तो क्या होता है, अगर नहीं पता है लिख ही देता हूँ कहीं पे, A equal to A N equal to A plus N minus one into D. N की जगह क्या दिख रहा है 54, तो 54 लिख दिया, ए की जगह ए प्लस की जगह प्लस, एन की जगह क्या लिखना पड़ेगा, इसका मतलब 54 माइनस वन इंटू डी, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी दिख रही, 3 रख दिया, प्लस की जगह प्लस, 54 में से 1 माइनस करोगे 53 आएगा। डी की वैल्यू कितनी आई थी, 12 आई थी, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं।
ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा प्लस ट्वेल्व, थ्री जा कितना होता है थर्टी सिक्स का सिक्स, थ्री कैरी हो रहा है, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी सिक्स और सिक्सटी और थ्री सिक्सटी थ्री, तो ये आ रहा है कुछ ऐसा। ऐड करने पे बन जाएगा सिक्स थ्री नाइन। तो ये वैल्यू आई ए फिफ्टी फोर, यानी फिफ्टी फोर्थ टर्म ये है। तो वो क्या कह रहा है, जो टर्म मुझे ढूंढना है वो इस फिफ्टी फोर्थ से कितना ज़्यादा है, वन थर्टी टू। तो मैं मान लेता हूँ let the term is in nth place, जो वो टर्म है वो कौन से प्लेस पे है, एनथ प्लेस पे है। तो इसलिए मैं उसको क्या कहूँगा, उसको मैं कहूँगा ए एन। जो फर्स्ट प्लेस पे होता है उसको ए वन कहते हैं, जो सेकंड प्लेस पे होता है उसको ए टू कहते हैं। अगर ये एनथ प्लेस पे है, जो टर्म मैं ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ उसको कह दूंगा ए एन। तो ए एन क्या है, A N A fifty four से कितना ज़्यादा है, one thirty two. A fifty four कितना है, सिक्स थर्टी नाइन, इसमें वन थर्टी टू ऐड कर देते हैं, नाइन और टू इलेवन, थ्री और थ्री सिक्स और सेवन, सिक्स और वन सेवन। तो ए एन हो गया मेरा सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन। ऐसा कुछ हो गया, सही हो रहा है ना ये। चलिए, तो ए एन बाई फॉर्मूले से क्या होता है, ए एन बाई फॉर्मूले से होता है A plus N minus one into D, ऐसा कुछ होता है। तो ए एन की जगह क्या लिख दूंगा मैं, ए एन की जगह, ए एन की जगह ये वाला पूरा term A plus N minus one into D equal की दूसरी साइड था सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन। सब सही है ना, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, सिक्सटी और थ्री सिक्सटी थ्री। ऐड करने पे सिक्स थ्री नाइन बन जाना चाहिए। ऐड करने पे सिक्स थ्री नाइन में वन, बाद में गड़बड़ होने से भैया पहले चेक कर लेते हैं। नाइन और टू इलेवन, थ्री और थ्री सिक्स एंड सेवन, सिक्स और वन सेवन, ठीक लग रहा है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू अगेन पुट करते हैं, थ्री प्लस एन तो हम फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, डी की वैल्यू थी again twelve equal to seven seven one. ये थ्री यहाँ प्लस का है, उधर जाके माइनस हो जाएगा, N minus one into twelve is equal to हो जाएगा seven seven one minus three. तो सेवन एन लिखना था, एन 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 कैसे बना, कैसे बना, बन जा भाई, कटपटी करनी पड़ेगी। ले N minus one into twelve equal to minus करने पे अगेन कितना बन जाएगा, वन माइनस करते सेवेंटी, टू माइनस करेंगे सेवन सिक्सटी एट, ठीक है। अब ये ट्वेल्व से इसको डिवाइड कर देंगे तो N minus one is equal to हो जाएगा seven sixty eight divided by twelve. कटपट हो रही है, कोई नहीं, तो ये हो जाएगा n minus one twelve six जा सेवेंटी टू, फोर फोर्टी एट हो जाएगा, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट यानी बन जाएगा सिक्सटी फोर। तो यहाँ से मैं एन की वैल्यू क्या लिख सकता हूँ, ये एन प्लस वन उधर जाके, सॉरी माइनस वन उधर जाके प्लस वन हो जाएगा, यानी sixty four plus one sixty five, सीधे सीधे लिख सकते हैं एन इक्वल टू सिक्सटी फाइव। यानी जो टर्म है, कौन सा टर्म, जो सिक्स फिफ्टी फोर्थ टर्म से वन थर्टी टू ज़्यादा है, वो टर्म कौन से नंबर पे है, वो टर्म सिक्सटी फिफ्थ नंबर पे है। ये रहा हमारा आंसर। उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.